इस आई चरन सिंग को एंटी करप्शन की टीम ने 25,000 की घूस लेते रंगे हाथों गिरपतार किर लिया जिसमें बताया कि चरन सिंग ठाना नखासा में बीते महीने दर्ज हुए दहेज अधिनियम के मुकदमे में आरोपियों के नाम निकलवाने के एवज में 50,000 की मांग कर रहे थे जिसमें की 25,000 नकद राशी के साथ एंटी करप्शन की टीम ने आरोपी S.I. चरन सिंग को आरोपियों के नाम मुकदमे से निकालने के एवज में 50,000 रुपई की मांग कर रहे थे आरोपी S.I. की सूचना महीला के ससुर ने भ्रश्टा चार अधिनियम में दी जिसके बाद एंटी करप्शन की टीम ने प्लान बनाया और उसी प्लान के तहट 25,000 की रिश्वत लेते रंगे हाथो S.I. चरंग सिंग को गिरफतार कर लिया गिरफतारी के बाद एंटी करप्शन की टीम आरोपी S.I. को अपने साफ थाना हयात नगर लेकर पहुंची जहां पर आगे की कारवाही शुरू की गई किस चीज का मुकदमा दर्श कर आया था किसके किस मुकदमे में आम निकल वा रहे थे दहेश विर्शा का और मैं ज्यादा जांताना बहुत मुकदमी साथ निकल लिए 25,000 रूपर ले लिए आफसे 25,000 और मांग रहे थे तो आपके आरूप को लगा था दहेश का आठवार ह यह एक शिकायत करता थे श्री कलवा पुत्र हिरालाल निवासी सैदपूर जसकोली इन्हों ने ब्रश्टाचार निवारन संगठन मुरादाबाद इकाई में प्राथना पत्त दिया था कि उसके परिवार और उसके लड़के और उसकी पत्नी आदी आठ लोगों के वुद्ध यह उसकी पुत्रवदू श्रीमती हेमलता ने मुकदमा प्रासंख्या 607 बटे 2019 धारा 468 में 376, 307, 504, 323 आईपीसी वदेह जदिनियम का मुकदमा पंजिकत कराया है जिसमें SI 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 CHRANN SING ये भी वेचना कर रहे हैं और SI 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 CHRANN SING गंभीर दाराओं को हटाने के लिए और शे मुल्जिमों का नाम निकालने के लिए 25,000 रुपे की रिश्वत ले चुके हैं और उसके अला अतिरिक्त 25 जार रुपे की ओर मांग कर रहे हैं, जिन है आज रिश्वत लेते विए रंगे हाथों गरफतार किया गया है, 25 जार रुपे की रिश्वत ऐसा इसे रिचरंशिंग दुवारा ली गई है, और ये उसी में गरफतार हुए है, जिन है, जिन है आज मांग जा रहे हैं, 25 जार रुपे की परे ले चुके था, जिन है वादी से प्रतिवादी से नहीं प्रतिवादी पक से, प्रतिवादी